Uttarakhand में मौसम के करवट बदलने के बाद भी बर्फबारी का क्रम जारी है। दरअसल वहीं उत्तरकाशी के पर्यटक स्थलों में सीजन की पहले बर्फबारी हुई है, जिससे यहां के स्थानीय लोगों के चेहरे तो खिले ही हैं, साथ ही यहां पहुंचे पर्यटक भी लाइव बर्फबारी का लुत्फ उठा रहे हैं। पहली तस्वीर आप देख सकते हैं केदारकांठा बेस कैंप साकरी की है, जहां बीते दिनों से बर्फबारी जारी है। वहीं केदारकांठा सबमिट पर पहुंचे पर्यटक बर्फबारी के लुत्फ ले रहे हैं।
तो आपको ये बर्फबारी कैसी लग रही है?
बर्फबारी इस बार हल्का सा हुआ है, इतना ज़्यादा नहीं है।
हम्म हम्म
और अभी बर्फ पड़ेंगे अभी अठारह के बाद में काफ़ी। फिर यहाँ पे यात्री बढ़ते हैं, फिर पर्यटन काफ़ी आते हैं। और
सीजन की पहली बर्फबारी है ना?
हाँ, सीजन की पहली बर्फ,
अच्छा,
पहली सेकंड थर्ड है ये।
आप कब आए यहाँ घूमने के लिए?
हम लोग कल पहुंचे यहाँ पे,
कल। कैसा लग रहा है आपको यहाँ पे आके?
बहुत ही बढ़िया। हम लोग एक्चुअली प्रेडिक्शन देख के आए थे यहाँ पे कल वेडनेसडे थर्सडे फ्राइडे स्नोफॉल था।
अच्छा अच्छा, जी जी जी।
फ्राइडे को लास्ट स्नोफॉल था, तो हमें लगा फ्राइडे को पहुंच जाते, मिल जाएगा। पूरे रास्ते में बहुत प्यारी जगह, बहुत प्यारी।
तो अच्छी अच्छी लोकेशन है, अच्छी जगह है।
This is my second time I am coming here.
वैसे आप कहाँ से हैं?
Dehradun
अच्छा, dehradun से।
बाइक से आए थे पीछे।
बाइक से? Very good.
वहीं दूसरी तस्वीरें गंगा घाटी की हैं, जहां गंगोत्री धाम समेत हर्षिल, मुखबा, झाला, सुक्खी तक बर्फबारी हुई है। यहां की पहाड़ियां बर्फ की सफेद चादर से ढक गई हैं। बर्फबारी होने के कारण गंगोत्री नेशनल हाईवे भी बंद है। बी आर ओ द्वारा बर्फ को हटाने की कार्रवाई गतिमान है।
ये बर्फबारी हुई है, आपको कैसा लग रहा है?
पैटर्न के हिसाब से ठीक है।
जी।
और अभी और बढ़ेंगे, और और बढ़ेंगे यहाँ पे बर्फ।
तो काफी लोग आते हैं घूमने के लिए यहाँ?
हाँ, घूमने के लिए बहुत लोग आते हैं।
हाँ, तो पहली बर्फबारी ना सीजन की?
हाँ, दूसरी
दूसरी है। अच्छा अच्छा, इससे पहले कब पड़ी थी?
एक हफ्ता पहले।
अच्छा अच्छा, तो बर्फ तो ठीक ही पड़ी है इस हिसाब से।
हाँ, ये अट्ठाईस उनतीस तीस के बाद दो चार फीट बढ़ जाएगी।
जी। अच्छा अच्छा, हासिल खूबसूरत जगह काफी।
बहुत सुंदर जगह है, इसको मिनी स्विट्जरलैंड बोलते हैं Uttarakhand.
और ये यहाँ पे लोकेशन देख लीजिए आप, मिनी स्विट्जरलैंड uttarakhand का है। जी जी।
आपको बता दें कि मौसम के बदलते मिजाज से uttarakhand में सर्दी का प्रकोप और बढ़ गया है। उत्तरकाशी जिले के ऊंचाई वाले इलाकों में लगातार बर्फबारी जारी है। भारी बर्फबारी के चलते गंगोत्री हाईवे सुक्की टॉप से लेकर गंगोत्री तक कई स्थानों पर बाधित हो गया है। Punjab Kesari Tv के लिए उत्तरकाशी से आशीष मिश्रा की रिपोर्ट।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।